हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं हूं अमित श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं I-SMART247। फ्रेंड्स, आज हम आपको कुल चार गेम्स के ऊपर महत्वपूर्ण तथ्य बताएंगे, वो भी सूत्र के साथ। इसलिए आपसे निवेदन है कि मेरे इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और मुझे 100% यकीन है इस वीडियो को देखने के बाद आप इस वीडियो को जरूर share करेंगे अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। और अगर लास्ट में वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो आइए दोस्तों, एक एक करके हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो पहला टॉपिक है मेरा badminton. यहाँ मैं चार गेम्स पे बताऊंगा। badminton के बाद पोलो, पोलो के बाद football और football के बाद Cricket. और इसमें मैं ट्रॉफी है, ट्रॉफी से रिलेटेड कुछ सूत्र बताऊंगा जो कि सूत्र आपको याद रखना है। तो चलिए इस देखते हैं। तो पहला है badminton मलेशिया का राष्ट्रीय खेल है। तो ऐसा क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि badminton कहाँ का राष्ट्रीय खेल है, तो आपका आंसर होना चाहिए मलेशिया का राष्ट्रीय खेल है। badminton कोर्ट परिसर में खेला जाता है, ठीक है। बहुत से लोगों को ये पता नहीं होगा कि badminton खेला कहाँ जाता है, तो आपका आंसर होना चाहिए badminton कहाँ खेला जाता है, कोर्ट परिसर में खेला जाता है। badminton में एक या दो खिलाड़ी होते हैं, आप लोग जानते ही हैं। चेतन आनंद, साइना नेहवाल, गोपीचंद, पीवी सिंधु इसके मुख्य खिलाड़ी हैं। दोस्तों ये जो मुख्य खिलाड़ी है वो हर वर्ष बदलते रहते हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चंस में दोहराया था तो मैंने सोचा कि चलो एक बार इसको बता दिया जाए कि दोबारा जब ये आए तो आप लोग को लगाना है आंसर badminton, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। आधुनिक badminton का विकास कहाँ पे हुआ, तो आपका आंसर होना चाहिए इंग्लैंड में हुआ, ठीक है। अब विश्व badminton चैंपियनशिप का प्रारंभ 1977 में हुआ, ठीक है दोस्तों। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तीन बार क्वेश्चन दोहराया है। विश्व badminton चैंपियनशिप का प्रारंभ 1977 में हुआ, ठीक है। Double fault, net fault, cross shot, deuce, long service badminton से संबंधित कुछ शब्द हैं। और ये जो क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि बहुत से लोगों को ये पता नहीं होता है कि ये सब वर्ड्स जो है वो किस खेल से संबंधित हैं। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट। कोर्ट परिसर की लंबाई पूछ रहा है भाई साहब, तो कोर्ट परिसर की लंबाई कितनी है, तो आपका आंसर होना चाहिए चौवालीस फुट और चौड़ाई कितनी है बीस फुट।
तो हम लोग चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। अब देखिए badminton इम्पॉर्टेंट ट्रॉफी हम बता रहे हैं ना, ये सूत्र मैंने लिखा है, नाच दीवान थॉमस विल्स, ठीक है। ये एक सूत्र है जिसको आप देख रहे हैं, ना से हो जाएगा नारंगी, नौ से हो जाएगा नारंगी, च से हो जाएगा चड्ढा कप, दीवान से हो जाएगा अमृत दीवान कप, थॉमस से हो जाएगा थॉमस कप और विल्स से हो जाएगा विल्स कप। आप लोग इसको नोट कर लीजिए क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसलिए यहाँ पे लिखा है मैंने इम्पोर्टेंट ट्रॉफी, ठीक है, और इसको मैंने सूत्र के साथ आपको बता दिया है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो नेक्स्ट है पोलो। पोलो से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि पूछे गए हैं आईएसपीसीएस के पेपर में भी और SSC railway में भी, सबको मिला के मैंने यहाँ लिखा है। तो देखा जाए बहुत रिसर्च करने के बाद ये क्वेश्चन हमको मिले हैं। तो आइए देखते हैं पोलो से क्या आ, क्या क्वेश्चन बन सकता है। आधुनिक काल में आधुनिक काल में सबसे पहले पोलो का गठन कब हुआ? 1859। कहाँ पे? असम के कछार में हुआ, ठीक है। इसके खेल के मैदान की लंबाई 300 गज है और चौड़ाई 150 गज है। अब ये जो क्वेश्चन है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हिस्ट्री में हमको कई बार ये क्वेश्चन देखने को मिला। देखिए आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक की मौत घोड़े से गिरकर हुई, क्या खेलते समय? पोलो खेलते समय। और ये जो कुतुबुद्दीन ऐबक है वो किस वंश के संस्थापक है? गुलाम वंश के संस्थापक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोलो फील्ड परिसर में खेला जाता है। पोलो कहाँ खेला जाता है? तो आपका आंसर होना चाहिए फील्ड परिसर में खेला जाता है, ठीक है। और कोर्ट परिसर में क्या खेला जाता है? तो badminton खेला जाता है। पोलो की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? चार खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। प्रमुख शब्दावली हैं, ठीक है दोस्तों, ये हम खास आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है। प्रमुख शब्दावली बंकर, चुकर, मैलेट, बंडर, एरिस रेल आदि, ठीक है दोस्तों। ये जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको आप नोट करते हुए चले सारे पॉइंट्स को, वीडियो पॉज कर करके इसको नोट करते हुए चलिए, या फिर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट, अब पोलो से संबंधित कुछ ट्रॉफी है ना, जैसे कि मैंने सूत्र लिखा है, पृथ्वी ने राधा को क्लासिक एजार दिया, ये मैंने सूत्र तैयार किया है। तो पृथ्वी ने राधा को क्लासिक एजार दिया, तो पृथ्वी से हो जाएगा पृथ्वी पाल सिंह कप, ठीक है। पृथ्वी से क्या हो जाएगा? पृथ्वी पाल सिंह कप। राधा से क्या हो जाएगा? राधा मोहन कप। क्लासिक से हो जाएगा क्लासिक कप, और एजार से हो जाएगा एजार कप, ठीक है दोस्तों।
इसमें इम्पोर्टेंट जो हम बता देते हैं, क्लासिक कप सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, और कुछ आए ना आए क्लासिक कप ज़रूर आएगा, ठीक है। अगर आता है पोलो से तो क्लासिक कप हमको बहुत जगह देखने को मिला है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट अब आ जाते हैं हम लोग football से। तो football से जो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो उसको बताते हैं। Football का मक्का किसे कहा जाता है? brazil को कहा जाता है। Football का मक्का कहाँ कहा? तो brazil से। अब एक क्वेश्चन है कि brazil किस देश में पड़ता है? तो आपका आंसर होना चाहिए brazil आपका साउथ अमेरिका में पड़ता है, ठीक है। अच्छा, अब brazil की राजधानी क्या है? brazil, ब्राजीलिया कैपिटल, ठीक है दोस्तों। कैपिटल इसका क्या है? ब्राजीलिया, ब्राजीलिया। नेट पे आप सर्च कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। और बता देते हैं brazil की जो मुद्रा है वो क्या है? रियाल है, रियाल, ठीक है दोस्तों। दोस्तों मैं साउथ अमेरिका से रिलेटेड एक वीडियो बनाया हूँ, आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के उसको ज़रूर देख लें। साउथ अमेरिका से जितने भी इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बने हैं मैं उसमें बताया हूँ, तो कृपया मैं आपसे निवेदन करूँगा कि आप वो वीडियो जाके ज़रूर देखें। नेक्स्ट, football की समयावधि 90 मिनट की होती है, आप लोग जानते ही हैं, पैंतालीस पैंतालीस मिनट के दो होते हैं, ठीक है। तो ये छोटे एग्जाम में पूछा जा सकता है railway में। Football brazil force, सॉरी यहाँ पे गड़बड़ हो चुकी है, France लिखा है, तो football brazil France का राष्ट्रीय खेल है, ठीक है। तो football किस जगह का राष्ट्रीय खेल है? तो आपका आंसर होना चाहिए brazil और France का। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक चीज़ याद रखनी है, तो brazil के एक गोलकीपर हैं, ठीक है दोस्तों, brazil के एक गोलकीपर और एक France के गोलकीपर, ठीक है, उनका नाम आपको याद रख लेना है, मैं उसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, क्योंकि उनका नाम बहुत लंबा चौड़ा है, उसको ज़रूर आपको याद कर लेना है, मैं उसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। David Beckham, Sisir Ghosh, Ronaldo, Pele, Baichung Bhutia, Ronaldinho, Zinedine Zidane इसके कुछ प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं, ठीक है दोस्तों। ये जो क्वेश्चन है ये बहुत आपका है, जिसमें आप जो आप लोग को सबसे ज़्यादा याद है रोनाल्डो, ठीक है, आप लोग बचपन से सुनते आए हैं रोनाल्डो का नाम, लेकिन ये सब भी इम्पोर्टेंट है, तो इसको आप देख लीजिएगा क्योंकि ये बहुत जगह दोहराया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, इसलिए आप लोग इसको ज़रूर देखिएगा।
इसका पहला विश्व कप 1930 में उरुग्वे में आयोजित किया गया। कहाँ आयोजित किया गया? उरुग्वे। दोस्तों हम बार बार निवेदन कर रहे हैं, ये उरुग्वे कहाँ पे है? ये आपका साउथ अमेरिका में है, ठीक है। तो वीडियो जाके देख लीजिएगा आप लोग, पूरा मैंने साउथ अमेरिका से पूरा क्वेश्चन बताया है। तो आइए देखते हैं। प्रतिवर्ष चार चार वर्ष में आयोजित होता है। 2014 का विश्व कप ब्राज़ील में खेला गया, जबकि 2018 का विश्व कप रूस में प्रस्तावित हुआ। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये दो पॉइंट्स आपको याद रख लेना है। 2014 का football विश्व कप जर्मनी ने चौथी बार जीता। किसने जीता? जर्मनी ने। कितनी बार जीता? चौथी बार जीता। जर्मनी के जर्मनी ने फाइनल में अर्जेंटीना को एक जीरो से हराया। इस वो इस मैच के हीरो कौन रहे ये आपको याद रख लेने हैं। मारिया गोटाजो, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और क्योंकि जब मैं football मैच यहाँ पे एक्चुअली मैं देखता भी हूँ football मैच, तो ये बहुत गजब के गोलकीपर हैं। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। इससे पहले जर्मनी ने 1990 में जर्मनी, एक मिसप्रिंट यहाँ पे भी है, ये जगह मिसप्रिंट हो गया है, सॉरी। जर्मनी ने 1990 में यह किताब जीता था, ठीक है। एक किताब, पहला किताब जो था वो 1990 में जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आइए football से और कुछ इम्पोर्टेंट नोट्स देखते हैं। 2014 की बात मैं पहले बताऊंगा, फिर मैं 2018 की बात कर बताऊंगा। तो दोस्तों आप लोग स्क्रीनशॉट लेते जाइए या फिर इसको नोट करते हो जाइए, ठीक है। गोल्डन बूट कोलंबिया के जेम्स रोड्रिग ने जीता। किसने जीता? जेम्स रोड्रिग ने जीता। इन्होंने छः गोल किए थे, ठीक है। Golden ball Lionel Messi Argentina ने जीता, ठीक है। बॉल किसने जीता? लियोनेल मेसी ने जीता। गोल्डन ग्लव्स किसने जीता? जर्मनी के गोलकीपर, याद रख लेना है, नेऊर। इस, इनका नाम बहुत चर्चा में रहा 2018 में भी, इसलिए ये बहुत ही जाने माने गोलकीपर हैं, जर्मनी के हैं, ठीक है। आप लोग अमर उजाला पढ़ते होंगे या फिर कोई भी पेपर पढ़ते होंगे तो इनका नाम आपको ज़रूर याद रहा होगा। नेक्स्ट, जर्मनी के कप्तान टेरी मोशर, टेरी मोशर, ठीक है, 2014 में रहे।
गोल्डन बूट हैरी केन को मिला, गोल्डन बॉल लूका मॉड्रिक को मिला, गोल्डन ग्लव्स थाइबेट कॉर्ट्रिस को मिला। गोल्डन बूट जो है हैरी केन, ये जर्मनी के हैं, ठीक है, कहाँ के हैं? जर्मनी के। नेक्स्ट, football ट्रॉफी, फिर सीसू संग युवा डमरू बजा। ये एक ट्रिक मैंने लिखा है, बहुत ही मेहनत से बनाया है, बन नहीं रहा था लेकिन बनाया हूँ आप लोग के लिए, इसलिए वीडियो को आप लोग ज़रूर लाइक करिएगा, भले आप सब्सक्राइब करें या ना करें, share ज़रूर करिएगा, ठीक है दोस्तों। और अगर सब्सक्राइब कर देते हैं तो मेरे लिए बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए देखिए, फी से हो जाएगा फीफा कप, आर से हो जाएगा रोवर्स कप, तो फिर से हो जाएगा फीफा कप और रोवर्स कप। सीसू से हो जाएगा सीजर्स कप, सू से हो जाएगा सुब्रोतो मुखर्जी कप, सन से हो जाएगा सन से हो जाएगा संतोष कप, यू से हो जाएगा यूरो कप, टू से हो जाएगा डूरंड कप, म से हो जाएगा मर्डेका कप। आगे बढ़ते हैं, क्रिकेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें मैंने बहुत सारे पॉइंट्स लिखवाए हैं क्योंकि जो आ सकते हैं। तो क्रिकेट का जन्मदाता आपको पता ही है, इंग्लैंड को माना जाता है। हालांकि इंग्लैंड पहली बार विश्व कप जीता 2019 का, इससे पहले कभी इंग्लैंड जीता ही नहीं। ऑस्ट्रेलिया ने कई बार जीता है, इंडिया ने दो बार जीता है। तो आइए देखते हैं, क्रिकेट में स्टंप की लंबाई बहत्तर सेंटीमीटर होती है। कितनी सेंटीमीटर होती है? बहत्तर सेंटीमीटर, याद रख लेना है। विश्व कप 2015 का आयोजन ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड के बीच किया गया। यहाँ पे मिसप्रिंट शायद है, एक मिनट। विश्व कप 2015 का आयोजन ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड में किया गया। ये सॉरी एक चीज़ गलत हो गया है, यहाँ पे मिसप्रिंट है। 2015 का आयोजन लिख दिया यहाँ पे, फाइनल खेला गया था, फाइनल फाइनल खेला गया था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच, ठीक है दोस्तों। तो याद रखिएगा मिसप्रिंट हो गया है। विश्व कप 2015 का फाइनल ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच खेला गया। world cup 2019 का आयोजन इंग्लैंड में किया गया, बिल्कुल सही है।
बल्ले की लंबाई छियानवे दशमलव छः सेमी और चौड़ाई कितनी होती है? बाईस दशमलव नौ सेमी होती है। इसके स्टंप की लंबाई लगभग बहत्तर सेमी होती है। नेक्स्ट, क्रिकेट की गेंद का भार लगभग 155 से एक सौ अड़सठ ग्राम होता है। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन अच्छा है, ये क्वेश्चन दो बार पूछा गया है, रिपीटेड क्वेश्चन है। ठीक है, पहले हम बता दिए क्रिकेट के गेंद का भार 155 से एक सौ अड़सठ ग्राम होता है। इसके पिच की लंबाई 22 गज यानी कि बीस दशमलव ग्यारह ग्यारह मीटर होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, भारत कितनी बार विश्व कप जीता है? दो बार आपको पता है, 1983 और 2011 में। 2011 में और 2015 में कप्तान कौन रहे हैं? एम एस धोनी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट, भारत विश्व कप में कितनी बार सेमीफाइनल तक पहुंचा है? तो आपका आंसर होना चाहिए चार बार, उन्नीस सौ सत्तासी, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस, दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार उन्नीस। दोस्तों सेमीफाइनल कहने का मतलब ये नहीं कि वो विश्व कप जीता है, सेमीफाइनल के मतलब कहने का ये है कि भारत सिर्फ सेमीफाइनल तक ही पहुंच गया है, फाइनल नहीं पहुंच पाया। ठीक है, तो ये चार साल। 2011, 2015 में भारत के कप्तान कौन रहे हैं? तो महेंद्र सिंह धोनी, आपको पता ही है। दो, 2019 में भारत के कप्तान कौन रहे हैं? विराट कोहली, पता ही है। 2019 का विश्व कप का फाइनल किन दो टीमों के साथ खेला गया? इंग्लैंड और न्यूजीलैंड। 2015 में किसके किसके साथ खेला गया था? तो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के साथ। तो फ्रेंड्स आगे बहुत इम्पोर्टेंट है, देखिए ये कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट हम बता रहे हैं, देखिए ध्यान से। 2019 का world cup, 2019 का जो world cup है वो कौन सा संस्करण था? तो ये आपको देना, देखना है, इक्कीसवां संस्करण, कहाँ पे स्थान इंग्लैंड और वेल्स में। ठीक है, फाइनल मैच लॉर्ड का मैदान में, विजेता थी इंग्लैंड प्रथम बार, जैसा कि मैंने बताया। विजेता टीम के कप्तान इयॉन मॉर्गन थे।
उपविजेता न्यूजीलैंड, उपविजेता टीम के कप्तान Kane Williamson, man of the match Ben Stokes England 84 run. ठीक है, ये एकमात्र फाइनल में फाइनल में बेन स्टोक्स ने ही सबसे ज़्यादा रन मारा था। Man of series Kane Williamson 578 run New Zealand के। सर्वाधिक विकेट मिचेल स्टार्क 27 विकेट, सर्वाधिक रन रोहित शर्मा 648 रन, डेविड वार्नर दूसरे हैं 647, एक रन का अंतर है। सर्वाधिक शतक रोहित शर्मा 5 शतक लगाया था। टीम जो कि world cup में हिस्से ली थी Afghanistan, West Indies, Sri Lanka, Bangladesh, England, दक्षिण Africa, Pakistan, Australia, Bharat, New Zealand. तो कुल कितनी टीमें हैं गिन लीजिए, ग्यारह टीम, कुल ग्यारह टीम इसमें भाग ली थी। अब ये जो ट्रॉफी है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इसको आप लोगों को ध्यान से देख लेना है। आर जे डी में सी के I D लेकर गया, तो ये एक ट्रिक है जो कि आपको याद रख लेनी चाहिए, ट्रॉफी से रिलेटेड ट्रिक है। तो आर से हो जाएगा रणजी ट्रॉफी, जे से हो जाएगा झांसी ट्रॉफी, डी से हो जाएगा देवधर ट्रॉफी, सी के से हो जाएगा सी के नायडू ट्रॉफी, आई से हो जाएगा ईरानी ट्रॉफी, डी से हो जाएगा दिलीप ट्रॉफी। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम क्या-क्या आपको बताएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में हॉकी से रिलेटेड एक स्पोर्ट बच रहा है, जो कि अगर आपको देखना है तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। और इसके साथ-साथ कुछ और मैं tricks बताऊंगा जो कि आपको देखना है, कुछ नया बताऊंगा, कुछ नए चीज़ पे tricks लेके आऊँगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ओके, तब तक के लिए धन्यवाद।